तो यार सिर्फ कुछ घंटे पहले बॉलीवुड की शायद साल की सबसे बड़ी फिल्म singham again का trailer रिलीज होता है, लेकिन रिजल्ट जैसा सोचा उसका उल्टा निकलता है। लोग बोल रहे हैं trailer कम और सारे एक्टर्स की एंट्री सीन्स का कंपाइलेशन ज्यादा लग रहा है। शॉर्ट फिल्म घर पे देख ली, थिएटर के लिए कुछ बचा ही नहीं। टेंशन नॉट, मेरे पास एक स्कीम है जिसमें एक नवंबर का वेट भी नहीं करना पड़ेगा और सिंघम जैसा पावरफुल कंटेंट भी देखने को मिलेगा। vettaiyan the hunter film का हाइप नॉर्थ में उतना तो नहीं है जैसा सिंघम को मिला है, लेकिन पिक्चर देखने के बाद रिजल्ट सेम वैसा है जिसकी उम्मीद हमने सिंघम से लगाई थी। One man army the legend Rajinikanth sir, इन्होंने वो काम अकेले कर दिखाया है जिसके लिए सिंघम को इतनी बड़ी कास्टिंग की जरूरत पड़ रही है। सेम टू सेम चोर पुलिस वाली कहानी है, बस फर्क इतना है कि सिंघम जैसी मूवीज मास को टारगेट करती हैं तो vettaiyan लोगों के दिमाग से खेल रही है। फिल्म का टॉपिक है एनकाउंटर, वो शब्द जो आज तक सिर्फ न्यूज़पेपर या फिर टीवी न्यूज में सुना होगा, उसको लाइव थिएटर में एक्सप्लेन करके बताया है इस फिल्म ने। समझ गए होगे आप, टॉपिक कॉन्ट्रोवर्शियल है तो फिल्म की कहानी भी नॉर्मल नहीं होने वाली। एंड यकीन मानिए जितना सोच रहे हो कहानी बहुत ज्यादा टेढ़ी मेढ़ी जलेबी जैसी है। वैसे यहाँ पे एक चीज क्लियर करना जरूरी है, रजनी सर की लास्ट ईयर सबसे बड़ी फिल्म आई थी जेलर, जिसने 600 करोड़ बॉक्स ऑफिस अचीव किया था मास सिनेमा में गॉड लेवल। तो ये vettaiyan उस फिल्म का पार्ट टू या फिर उसकी कहानी से कनेक्टेड नहीं है। इवन मास का लेवल जैसा उस फिल्म में था तो इस बार क्लास को टारगेट किया गया है। एक खतरनाक मर्डर केस है जिसमें पहली बार चोर नहीं पुलिस को कोर्ट में खड़ा किया गया है और सही गलत का फैसला करने फिल्म में अमिताभ सर को रखा गया है, जो सेम टू सेम पिंक जैसी वाइब्स लेकर वापस आए हैं। चोर पुलिस गलत जो हुआ उसकी क्लास पक्का लगेगी। बट हेलो, फिल्म के पोस्टर पर बाहुबली का भाई भल्लाल देव माने राणा डग्गुबाती क्या कर रहे हैं, इस सवाल का जवाब ही vettaiyan को सिंघम जैसी मूवी से स्पेशल बना देता है। ज्यादा हिंट नहीं दूंगी, बट जैसे पुलिस को किसी का एनकाउंटर करने के लिए गन्स और गोली की जरूरत पड़ती है, लेकिन फिल्म का विलन इन लोगों से भी एक लेवल ऊपर है। बिना खून खराबा, बिना किसी को डराए ये सामने वाले को खुद मजबूर कर देता है अपनी जान लेने के लिए। एक होता है साइको किलर, लेकिन ये वो किलर है जो दूसरों को साइको बना देता है। सीधा पॉइंट पे आती हूँ, फिल्म क्यों देखनी चाहिए आपको। रीजन नंबर वन, सिर्फ एक्शन, मार धाड़, मास या फिर कैमियोज वगैरह से टाइम पास नहीं होगा। vettaiyan एक सस्पेंस थ्रिलर फिल्म ज्यादा है, बहुत सारे अनएक्सपेक्टेड ट्विस्ट एंड टर्न्स आते हैं जिसमें दिमाग घूम जाएगा आपका और फिल्म की स्टोरी एंड तक सरप्राइज कर देगी। नोटिस किया होगा आपने, आजकल साउथ मूवीज में कल्चर, रिलीजन, स्पिरिचुअलिटी को बहुत ज्यादा इंक्लूड करते हैं मूवीज में, लेकिन vettaiyan रियल लाइफ क्राइम्स पे फोकस करती है। माने सिर्फ अच्छी अच्छी चीजें दिखा के आपसे ताली बजवाना तो इजी टास्क है, रामायण बनाओगे तो लोग अपने आप थिएटर्स में आके हाथ जोड़ लेंगे, लेकिन आज के टाइम में होने वाले क्राइम्स को एक्सपोज करना, वो भी ऐसी चीजें जो इतना कॉमन है कि हम सबके साथ रोज होती हैं, थिएटर में हिल जाओगे आप उसको देखकर। रीजन नंबर टू, फिल्म की कहानी सिंपल है लेकिन कहानी दिखाने का तरीका एक्स्ट्रा स्पेशल। रजनी सर के स्टारडम को फैन सर्विस नहीं कंटेंट सर्विस के लिए यूज करना। एंटरटेनमेंट लास्ट तक मिलेगा, एक भी इंसान थिएटर में बोर नहीं होगा, प्लस विलन को लेकर तगड़ा वाला कंफ्यूजन क्रिएट होगा जिसमें फुल पैसा वसूल होगा। रीजन नंबर तीन, Fahadh Faasil, इनका किसी फिल्म में होना मतलब आंखें बंद करके उसका टिकट बुक कर लेना। कमाल की कास्टिंग की है Amit sir, Rajni sir plus Fafa.
अगर रियल एक्टिंग वेरिएशन किसको बोलते हैं, सच में एंजॉय करना चाहते हो तो फाफा को इस फिल्म में देखो। पुष्पा के सामने यही आदमी खड़ा था, यकीन नहीं होगा, टोटल चेंज। देखो singham again का लेवल बहुत बड़ा है, लेकिन आप भी एग्री करोगे पार्ट वन इस फिल्म का अभी तक की सबसे बेस्ट फिल्म थी इस पूरे कॉप यूनिवर्स के अंदर। और कुछ वैसा ही इंटरेस्टिंग स्टोरी बेस्ड चोर पुलिस सिनेमा 2024 में एंजॉय करने का चांस vettaiyan आपको देगी। singham again से पहले इसका टिकट बुक कर लो। फिल्म को पांच में से साढ़े तीन स्टार्स मिलने वाले हैं। पहला मास विद क्लास, दूसरा शॉकिंग सस्पेंस, तीसरा एक बहुत बड़े रियल लाइफ विलन को एक्सपोज करना, बाकी आधा सुपर डुपर कास्टिंग। नेगेटिव्स में थोड़ा ज्यादा लंबी फिल्म बनाना, स्पेशली सेकंड हाफ क्लाइमैक्स तक काफी लेट हो गया। दूसरा जेलर वाला एक्शन मिस किया मैंने एज रजनी सर की फैन। फिल्म हिंदी डबिंग में अवेलेबल है, प्लस सिंघम जैसा मैचिंग कंटेंट का लेवल है। अब आप बताओ थिएटर ना जाने का कौन सा बहाना बनाओगे, जाओ ना, मजा आएगा। बाकी वीडियो में कुछ पसंद आया हो या फिर कुछ शिकायत करनी हो तो मैं आपको इंस्टाग्राम पे भी मिल जाऊंगी, वरना थोड़ा सा इंतजार करिए, मिलूंगी आपसे अगले वीडियो में। Take care, bye bye.